हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल N.P Group में। तो दोस्तों एक जेवर एयरपोर्ट की लेटेस्ट न्यूज़ लेकर के काफ़ी दिन बाद दोस्तों हाजिर हुआ हूँ। और देखिए बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत ही लेटेस्ट खबर है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कौन सी है वो लेटेस्ट खबर जेवर एयरपोर्ट की। तो दोस्तों देखिए आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, नोएडा एयरपोर्ट के लिए होगा अलग पुलिस थाना, प्रशासन ने भेजा शासन को प्रस्ताव। तो दोस्तों देखिए जेवर एयरपोर्ट के लिए एक अलग से थाना बनाया जा रहा है और उसका जो प्रस्ताव है वो शासन को भेज दिया है प्रशासन ने। तो आइए दोस्तों इसकी और जानकारी ले लेते हैं, तो बने रहिए हमारे साथ। नोएडा international airport जेवर के लिए अलग पुलिस थाना बनाया जाएगा। इस संबंध में यमुना प्राधिकरण क्षेत्र में छः नए थाने बनाने का प्रस्ताव शासन को भेजा गया है। न्यायालय ने एयरपोर्ट के लिए प्रशासन से एक कंपनी पीएसी की भी मांगी है। तो देखिए दोस्तों ये हेडिंग है इसकी और इसमें देखिए क्या क्या चीज़ मांगी गई है, क्या क्या चीज़ भेजा गया, प्रस्ताव किस चीज़ का भेजा गया, सारी जानकारी है दोस्तों, सारी डिटेल्स हैं इसमें। तो आइए और जानकारी ले लेते हैं इसकी। नोएडा international airport का अलग थाना होगा जो एयरपोर्ट की सत्रह किलोमीटर परिधि में काम करेगा। यमुना प्राधिकरण ने नोएडा international airport के लिए अलग थाना बनाने का प्रस्ताव शासन को भेजा है। इसके अलावा प्राधिकरण क्षेत्र में भी पाँच नए थानों का प्रस्ताव भेजा गया है। एयरपोर्ट क्षेत्र की सुरक्षा के लिए एक कंपनी पीएसी की भी मांगी गई है। नोएडा international airport के लिए तेरह सौ चौंतीस हेक्टेयर ज़मीन अधिकृत की गई है। अभी यह क्षेत्र जेवर कोतवाली के तहत आता है, लेकिन एयरपोर्ट का निर्माण एवं हवाई सेवाओं का संचालन शुरू होने के बाद मजबूत सुरक्षा व्यवस्था करनी बड़ी करना बड़ी चुनौती है। इसे देखते हुए नए थानों की रूपरेखा तैयार की गई है। एयरपोर्ट के लिए होगा अलग थाना। तो देखिए दोस्तों एयरपोर्ट के अलग थाना होगा। नोएडा international airport का क्षेत्र सत्रह किलोमीटर का होगा। सुरक्षा के लिए अलग थाने बनाने का प्रस्ताव है। यह थाना एयरपोर्ट परिसर में ही होगा। फिल्म सिटी व आवासीय सेक्टर में भी बनेंगे नए थाने। देखिए दोस्तों फिल्म सिटी और जो आवासीय सेक्टर है उनमें भी नए थाने बनाने का आ, मतलब चर्चा चल रही है उसमें भी। तो देखिए उसकी जानकारी ले लेते हैं। यमुना प्राधिकरण के सेक्टर 21 में विकसित होने वाली फिल्म सिटी के लिए भी अलग थाना बनेगा। इस थाने के क्षेत्र में आसपास औद्योगिक सेक्टर भी होंगे। इसमें सेक्टर अट्ठाईस उनतीस भी शामिल होगा।
सेक्टर 28 में मेडिकल डिवाइस पार्क व सेक्टर 29 में औद्योगिक क्लस्टर है। इसके अलावा औद्योगिक सेक्टर 32 में भी थाना होगा। सेक्टर 18, 20 व 22 डी में भी एक एक थाना होगा। दोनों सेक्टर में इक्कीस हज़ार आवासीय भूखंड हैं। क्षेत्रफल के लिहाज से दोनों प्राधिकरण के सबसे बड़े सेक्टर हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो सेक्टर मैंने बताए हैं, इसमें भी नए नए अलग अलग थाने बनाए जाएंगे। प्राधिकरण ने मांगी पीएसी की एक कंपनी। यमुना प्राधिकरण ने एक कंपनी प्रांतीय सशस्त्र पुलिस पुलिस पीएसी मांगी है। एयरपोर्ट क्षेत्र में भूमाफिया की सक्रियता लगातार बढ़ रही है। अवैध कॉलोनी विकसित की जा रही हैं। एयरपोर्ट के निर्माण में किसी तरह की अड़चन से निपटने एवं क्षेत्र की सुरक्षा की मजबूती के लिए पीएसी मांगी गई है। देखिए दोस्तों, यहाँ पीएसी की मांग भी की गई है, तो उसके लिए भी प्रस्ताव दिया गया है। इन थानों का है प्रस्ताव। अब देखिए दोस्तों, कौन कौन से थाने हैं जिनका प्रस्ताव किया गया है। नोएडा international airport sector 18, sector 20, sector 21 film city, sector 32, sector 22 D. CEO Yamuna प्राधिकरण के डॉक्टर अरुणवीर सिंह ने बताया कि प्राधिकरण क्षेत्र में छह नए थानों का प्रस्ताव शासन को भेजा गया है। एक थाना एयरपोर्ट व एक फिल्म सिटी के लिए होगा। अन्य थाने आवासीय व औद्योगिक क्षेत्र में होंगे। प्राधिकरण थाने के लिए इमारत व जमीन निःशुल्क मुहैया कराएगा। तो दोस्तों देखिए, ये जानकारी थी जेवर एयरपोर्ट की और कौन-कौन से एरिया में कौन-कौन से सेक्टर में नए थाने बनाए जा रहे हैं और इसमें सारी दोस्तों जानकारी दी गई थी जेवर एयरपोर्ट की और उससे रिलेटेड जो भी जानकारी थी कि कहाँ पर थाने बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों।